हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे excel की कुछ ऐसी Shortcut keys जो कि हमारे काम को बहुत ही जल्दी कर देती हैं। तो सबसे पहले Shortcut keys यहाँ पे हम करेंगे। सपोज़ करो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है। अगर हमें यहाँ पे बोला जाए कि ये रोबन यहाँ पे लिखा हुआ है नेम, इसके ऊपर एक रो इंसर्ट करनी है। तो रो इंसर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेंगे। ये देखो फोर पे क्लिक किया, ये पूरी रो यहाँ पे सेलेक्ट हो गई। सेलेक्ट करने के बाद हम कीबोर्ड की Shortcut keys यूज़ करेंगे। इसके लिए हमने कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके साथ प्लस प्रेस करना है। ये देखो ये प्रेस किया, यहाँ पे ये रो इंसर्ट होगी। ये देखो रोबन के ऊपर यहाँ पे रो आ गई। अगर और चाहिए तो फिर वही करना है, कंट्रोल प्लस, ये देखो एक और आ गई। इसके बाद फिर और चाहिए, कंट्रोल प्लस, ये एक और आ गई। इसके बाद एक और इंसर्ट करनी है, कंट्रोल प्लस, ये एक और आ गई। तो इस तरह से हम यहाँ पे रो इंसर्ट कर सकते हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि ये रो हमने इंसर्ट की हुई है, इनको डिलीट करना है, तो पहले हमने प्लस यूज़ किया कंट्रोल के साथ, अब हमने माइनस को यूज़ करना है। यहाँ पे ये देखो, तो ये जितनी भी रो यहाँ पे ब्लैंक है ये डिलीट करनी है। तो इसके लिए यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो फोर रो, इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद अब हमने कंट्रोल और उसके बाद माइनस प्रेस करना है। ये देखो कंट्रोल माइनस प्रेस किया तो यहाँ पे ये रो डिलीट होगी। ये भी डिलीट करनी है, ये देखो कंट्रोल माइनस, ये भी डिलीट हो गई। अगली भी डिलीट करनी है, ये देखो ये डिलीट हो गई। ये भी डिलीट करनी है जो ब्लैंक है, ये देखो ये डिलीट हो गई। तो यहाँ पे अगर हम ये चाहते हैं कि कोई रो हमने यहाँ पे डिलीट करनी है तो उसके लिए कंट्रोल और माइनस यूज़ करना है, तो यहाँ से ये रो डिलीट हो जाती है। इसी तरह अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे हम कॉलम इंसर्ट करें, जैसे कहाँ पे कॉलम इंसर्ट करना है, सपोज करो यहाँ पे बी, इस कॉलम को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे हमें क्या चाहिए, कॉलम चाहिए। तो कॉलम को इंसर्ट करने के लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके बाद प्लस, ये देखो ये प्रेस किया तो यहाँ पे कॉलम आ गया। ये देखो कॉलम आ गया। एक और कॉलम चाहिए, ये कंट्रोल प्लस फिर क्लिक किया, एक और आ गया। एक और चाहिए, ये देखो कंट्रोल प्लस यूज़ किया, एक और आ गया। तो इसी तरह हम इसको इंसर्ट कर सकते हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे हमने ये जो ब्लैंक यहाँ पे कॉलम इंसर्ट कर दिए हैं इनको डिलीट करना है, तो वैसे ही पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पे कॉलम को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो कॉलम सेलेक्ट किया, यहाँ पे हेडिंग पे क्लिक करके, इसके बाद कंट्रोल और उसके बाद माइनस यूज़ करेंगे, ये डिलीट हो गया। ये अगला भी डिलीट करना है, ये देखो कंट्रोल माइनस यूज़ किया, ये भी डिलीट हो गया। ये जो ब्लैंक है कॉलम ये भी डिलीट करना है, कंट्रोल माइनस ये यूज़ किया, ये भी डिलीट हो जाएगा। इसके बाद अगली Shortcut keys को करेंगे।
अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो हमने यहाँ पे बनाया हुआ है इसको सेव करना है, तो सेव करने के लिए हम कीबोर्ड से F12 use करेंगे। ये देखो F12 हमने यहाँ पे यूज़ किया, तो यूज़ करने पे यहाँ पे ये सेव करने के लिए पूछेगा कि किस नाम से इसको सेव करना है। जिस नाम से हमने इसको सेव करना है यहाँ पे नेम लिखेंगे और जहाँ भी इसको रखना है वहाँ पे हम क्लिक करेंगे, वहाँ पे ये सेव होके आ जाएगी। तो यहाँ पे हम इसको सेव नहीं करेंगे, यहाँ पे इसको कैंसिल करते हैं, यहाँ पे कैंसिल किया। इसके बाद अगली Shortcut keys को करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि ये यहाँ पे जो भी वैल्यू हम लिखें वहाँ पे परसेंटेज लग के आ जाए, तो हम क्या करेंगे, इस रेंज को सेलेक्ट करेंगे। ये रेंज सेलेक्ट की, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम कंट्रोल शिफ्ट और परसेंटेज ये प्रेस करेंगे। ये देखो प्रेस किया, प्रेस करने के बाद अब हम जो भी यहाँ पे लिखेंगे वहाँ पे वैल्यू के साथ परसेंटेज साथ में लगी हुई आ जाएगी। ये देखो यहाँ पे हमने 45 किया, इसके बाद 55, इसके बाद 66, इसके बाद 77। ये देखो साथ में यहाँ पे परसेंटेज लग के आ रही है। तो इस तरह से अगर हम यहाँ पे परसेंटेज लगाना चाहते हैं वैल्यू के साथ, तो हम कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और परसेंटेज एक साथ प्रेस करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू के साथ परसेंटेज लग के आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे इसको डिलीट करते हैं, ये डिलीट किया, इसको भी डिलीट किया। इसी तरह अगर हम यहाँ पे डॉलर यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं वैल्यू के साथ, तो यहाँ पे पहले डॉलर ये यहाँ पे इंसर्ट किया, ये डॉलर आ गया। डॉलर आने के बाद यहाँ पे वैल्यू के साथ हम डॉलर इंसर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल शिफ्ट और डॉलर ये देखो यहाँ पे ये प्रेस करेंगे एक साथ, ये प्रेस किया। प्रेस करने के बाद यहाँ पे जो भी लिखेंगे तो इसके आगे डॉलर लगा हुआ आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे हमने वन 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 ये लिखा, इसके बाद एंटर प्रेस किया, इसके बाद वन टू फाइव, इसके बाद वन टू थ्री, इसके बाद वन फाइव फोर। तो ये देखो इसके आगे यहाँ पे डॉलर लग के आ रहा है। तो इस तरह से हम यहाँ पे डॉलर इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद इसको डिलीट करते हैं, ये डिलीट किया। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जितना यहाँ पे डेटा लिखा हुआ है इस सारे डेटा को यहाँ पे सेलेक्ट करें, तो सेलेक्ट करने के लिए हम यहाँ पे कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और उसके बाद एट प्रेस करेंगे। तो कंट्रोल शिफ्ट उसके बाद एट जो हमने यूज़ करना है वो न्यूमेरिक कीपैड से यूज़ नहीं करना है, वो हमने अल्फ़ाबेटिकली कीज़ का यूज़ करना है। तो यहाँ पे किसी भी सेल पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सारे टेबल को सेलेक्ट करने के लिए हम यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और एट यूज़ करेंगे। ये देखो सारा टेबल यहाँ पे सेलेक्ट होके आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे सारे टेबल को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद हम अगली Shortcut keys को करेंगे। सपोज करो ये यहाँ पे रोबिन लिखा हुआ है, अगर हम यहाँ पे न्यू लाइन स्टार्ट करना चाहते हैं इस सेम सेल में, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एल्ट और उसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो एल्ट एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे नई लाइन आ गई। अब हम यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे हमने लिखा मोहित, इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो एक ही सेल में यहाँ पे नई लाइन यहाँ पे बन के आ गई मोहित। इसके बाद इसको अंडू करते हैं, कंट्रोल जेड प्रेस किया, अंडू किया। इसके बाद यहाँ पे हम अगली शॉर्टकट की को करेंगे। तो यहाँ पे सपोज करो ये ऊपर टैब दिए गए हैं, file, home, insert, page layout, formula, data, तो ये सभी टैब हैं और ये होम टैब यहाँ पे ओपन है और ये इसकी रिबन है। ये क्लिपबोर्ड, फॉन्ट, अलाइनमेंट, नंबर, ये सारी ये ग्रुप हैं और इनकी ये रिबन है आगे तक, ये सारी एक रिबन है। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे ये रिबन होम टैब की ये रिबन हाइड हो जाए, तो हाइड करने के लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके बाद फंक्शन की F1 ये यूज़ करेंगे। ये देखो इसको प्रेस करते ही यहाँ पे ये रिबन हाइड हो जाएगी। अगर हम इसको रिबन को फिर से अनहाइड करना चाहते हैं तो हम फिर से वही की यूज़ करेंगे, कंट्रोल F1। ये देखो प्रेस किया तो प्रेस करने पे ये वापस यहाँ पे रिबन आ जाएगी। तो इस तरह से हम रिबन को हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। इसके बाद हम अगली शॉर्टकट की को करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे जैसे ये 65 है, इसको यहाँ पे एडिट करें, तो यहाँ पे 65 यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद एडिट करने के लिए हम यहाँ पे फंक्शन की F2 press करेंगे। ये F2 press किया। F2 press करने के बाद ये देखो यहाँ पे कर्सर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हम एडिट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखेंगे 78, 78 लिखने के बाद हम नीचे यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो 78 यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद हम अगली शॉर्टकट की को करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं, जैसे सपोज करो ये सी कॉलम है, तो सी कॉलम है, यहाँ पे हम किसी भी सेल के ऊपर क्लिक करेंगे और हम ये चाहते हैं कि ये सारा सी कॉलम यहाँ पे सेलेक्ट हो जाए, तो सारा कॉलम सेलेक्ट करने के लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके बाद स्पेस बार प्रेस करेंगे। ये देखो प्रेस किया, प्रेस करने पे ये सारा कॉलम यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे कॉलम को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगली शॉर्टकट की इसको करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जितेंद्र है, ये रो सारी आगे तक यहाँ पे सेलेक्ट हो जाए, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे जितेंद्र, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद कीबोर्ड से शिफ्ट और उसके बाद स्पेस बार प्रेस करेंगे। ये देखो शिफ्ट और स्पेस बार प्रेस किया। प्रेस करने के बाद यहाँ पे जितेंद्र, ये देखो इसका सारा रिकॉर्ड यहाँ पे ये सेलेक्ट हो गया है। इसके बाद अगर हम कोई भी कॉलम है या कोई भी रो है उसको फ्रीज करना चाहते हैं तो हम कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज से भी उसको फ्रीज कर सकते हैं। सपोज करो ये ऊपर वाली ये एक रो है जहाँ पे लिखा हुआ है नेम, ये इंग्लिश, मैथ, साइंस और इसके बाद यहाँ पे टोटल किया हुआ है।
हम ये चाहते हैं कि ये जो ऊपर वाली रो है ये फ्रीज हो जाए, तो इसको फ्रीज करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे व्यू में जाते हैं। व्यू में जाने के बाद यहाँ पे फ्रीज पैन यहाँ पे जाते हैं और उसके बाद फ्रीज करते हैं। लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे, इसको हम कीबोर्ड की Shortcut keys के ज़रिए करेंगे। इस फर्स्ट वाली रो को फ्रीज़ करना है, तो इसको फ्रीज़ करने के लिए हम यहाँ पे जैसे यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, एल्ट डब्ल्यू एफ एफ ये प्रेस किया। प्रेस करने के बाद बाहर यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये ऊपर वाली रो जो है ये फ्रीज हो चुकी है। तो इसको यहाँ पे जैसे ये नीचे डेटा है इसको स्क्रॉल करेंगे तो ये ऊपर वाली स्क्रॉल नहीं होगी। ये देखो करके देखते हैं, ये स्क्रॉल कर रहे हैं, ये ऊपर वाली जो रो है यहाँ पे फ्रीज हो चुकी है। ये देखो नीचे कर रहे हैं, ये नीचे आ रहा है। अगर हम इसको अनफ्रीज करना चाहते हैं तो फिर हम कीबोर्ड से shortcut keys alt W F F use करेंगे। यूज़ करने के बाद ये देखो ये ऊपर वाली रो यहाँ पे अनफ्रीज हो चुकी है। ये देखो इसको स्क्रॉल करते हैं, ये देखो ऊपर वाली रो यहाँ पे अनफ्रीज हो चुकी है। इसी तरह ये एक कॉलम है, अगर इसको फ्रीज करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, एल्ट डब्ल्यू एफ एफ ये प्रेस किया। प्रेस करने के बाद ये देखो ये फर्स्ट जो कॉलम है ए कॉलम ये फ्रीज हो चुका है। इसको आगे स्क्रॉल करेंगे, ये देखो ये स्क्रॉल हो रहा है, तो ये जो है ये फ्रीज हो चुका है। ये देखो पीछे करते हैं, ये ये देखो ये पीछे किया तो ये फ्रीज हो चुका है। अगर इसको भी अनफ्रीज करना है तो कीबोर्ड के ज़रिए इसको भी अनफ्रीज कर सकते हैं। तो कीबोर्ड से shortcut key alt W F F ये यूज़ करेंगे तो ये देखो ये यहाँ पे अनफ्रीज हो चुका है। ये देखो स्क्रॉल करके देखते हैं, ये देखो ये अनफ्रीज हो चुका है। इसके बाद हम अगली शॉर्टकट की को करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जैसे ये सुरेश है, ये 58 है, ये 52 है, 69 है, 179 है, इसको यहाँ पे नीचे कॉपी करना है। तो कॉपी करने के लिए हम क्या करते हैं, पहले इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं, इसके बाद यहाँ पे कॉपी और उसके बाद ये नीचे आते हैं और नीचे आने के बाद फिर राइट क्लिक और उसके बाद यहाँ पे पेस्ट करते हैं, तो तब जाके यहाँ पे पेस्ट होता है। तो ये यहाँ पे प्रोसेस जो है ये लंबा है। तो हम क्या करेंगे, अगर हम इस काम को जल्दी से करना चाहते हैं तो इसके लिए एक शॉर्टकट की है, इसको यहाँ पे करते हैं। तो इसको अंडू करते हैं, ये अंडू किया। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो लिखा हुआ है यहाँ पे ये रो है, जैसे यहाँ पे सुरेश है, इसके बाद यहाँ पे 58 है, 52 है, 69 है, 179 है, ये सारा नीचे यहाँ पे पेस्ट हो जाए। तो हम क्या करेंगे, ना तो इसको कॉपी करेंगे ना पेस्ट करेंगे, सिंपली यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे। ये देखो सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से कंट्रोल डी प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल डी प्रेस किया। कंट्रोल डी प्रेस करने के बाद ये देखो सारा डेटा यहाँ पे कॉपी होके आ जाएगा। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये ये जो कॉपी होके आया हुआ है इसके नीचे तीन रो और कॉपी होके आए, तो हम क्या करेंगे, सिंपली ये डेटा और साथ में तीन रो, ये देखो तीन रो वन टू थ्री, ये तीन रो और सेलेक्ट की। सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल डी प्रेस करेंगे। ये कंट्रोल डी प्रेस किया तो ये देखो ये सारा डेटा यहाँ पे कॉपी होके आ जाएगा तीन रो में। तो इस तरह से हम इसको कॉपी कर सकते हैं। इसके बाद इसको अंडू करते हैं, कंट्रोल जेड प्रेस किया। इसके बाद अगली शॉर्टकट की को करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि इस डेटा का प्रिंट प्रीव्यू हमने चेक करना है, तो चेक करने के लिए हम सिंपली क्या करते हैं, पहले फाइल टैब पे जाते हैं, उसके बाद प्रिंट पे जाते हैं, तब जाके यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू आता है। ये देखो हम इसको कीबोर्ड के ज़रिए करेंगे। तो कीबोर्ड के ज़रिए प्रिंट प्रीव्यू चेक करने के लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके बाद F2 press करेंगे फंक्शन की। ये देखो F2 press किया, कंट्रोल F2 press करने पे यहाँ पे ये देखो इसका प्रीव्यू यहाँ पे शो करेगा कि जब हम प्रिंट लेंगे तो ऐसा प्रिंट निकल के आएगा। इसके बाद यहाँ पे इसको बैक करते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो डेटा है इसको हम टेबल में कन्वर्ट करें, ये जो डेटा यहाँ पे दिया गया है ये सिंपल फॉर्म में है। अगर हम इस डेटा को टेबल फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम किसी भी सेल के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद कीबोर्ड से कंट्रोल टी ये प्रेस करेंगे। कंट्रोल टी प्रेस किया, कंट्रोल टी प्रेस करने के बाद यहाँ पे ये देखो ये क्रिएट टेबल डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसमें यहाँ पे दिया गया है माई टेबल एज हेडर, तो यहाँ पे हेडिंग दी हुई है, नेम है, इंग्लिश है, मैथ है, साइंस है, टोटल है। तो यहाँ पे हेडर है तो इसको चेक रहने देंगे। उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जितना भी डेटा है ये टेबल फॉर्म में चेंज हो चुका है। और चेंज होने के बाद यहाँ पे ये देखो टेबल डिज़ाइन यहाँ पे टैब बन गया है। तो यहाँ पे टैब बनने के साथ ही इसके यहाँ पे कमांडे हैं। ये देखो अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो टेबल इस स्टाइल में दिया गया है अगर हम इसको चेंज करना चाहते हैं तो ये देखो टेबल स्टाइल यहाँ पे दिए गया है, इसमें चाहिए तो इसमें क्लिक करेंगे, इसमें चाहिए तो इसमें क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे सभी ये कमांडें दी गई हैं, जो भी हम यहाँ पे करना चाहते हैं यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जितना भी यहाँ पे डेटा दिया गया है इस सभी का यहाँ पे चार्ट बन के आ जाए, तो चार्ट को हम दो शॉर्टकट की के ज़रिए कर सकते हैं। एक तो हम यहाँ पे alt plus F one use करके चार्ट यहाँ पे बना सकते हैं, और दूसरा यूज़ करेंगे हम फंक्शन की इलेवन, एफ इलेवन इसका यूज़ करेंगे, तब भी यहाँ पे चार्ट बन के आ जाएगा। तो पहले हम इस डेटा का चार्ट बनाने के लिए यहाँ पे सारे डेटा को सिलेक्ट करते हैं। ये सारा डेटा सेलेक्ट किया। सारा डेटा सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से एल्ट उसके बाद F1 ये प्रेस किया। एल्ट F1 press करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये चार्ट बन के आ जाएगा। ये जितना भी डेटा था ये चार्ट बन के आ गया है। अगर इसको चेंज करना है तो यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। ये देखो चेंज हो रहा है, इसमें आ रहा है। या स्टाइल चेंज करना है तो ये स्टाइल चेंज कर सकते हैं। ये देखो ये एरिया में चाहिए तो एरिया ये आ जाएगा, अगर इसमें चाहिए तो इसमें आ जाएगा। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये एरिया चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसके बाद इसको अंडू करते हैं, ये अंडू किया तो यही चार्ट हम दूसरी शॉर्टकट की के जरिए भी कर सकते हैं। इसके लिए हम फंक्शन की F11 press करेंगे। तो ये फंक्शन की F11 press करने पे ये देखो ये चार्ट बन के यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद इसको अंडू करते हैं, ये अंडू किया। अंडू करने के बाद हम अगली शीट को ओपन करेंगे। ये देखो अगली शीट यहाँ पे ओपन हो गई। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो ऊपर वैल्यू दी गई है तो इसका अगर हमने यहाँ पे सम करना है तो कीबोर्ड के ज़रिए भी हम इसको सम को कर सकते हैं। तो कीबोर्ड से हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे एल्ट और उसके बाद इक्वल टू। ये देखो एल्ट और इक्वल टू प्रेस करने पे यहाँ पे ये फार्मूला लग के आ जाएगा। ये देखो ये रेंज सेलेक्ट हो गई है। ये रेंज सेलेक्ट होने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे, ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये देखो इन सभी वैल्यूज़ का सम यहाँ पे आ गया टू वन टू। ये देखो ऊपर वाली जितनी भी वैल्यू है इनका यहाँ पे सम आ गया। अगर हम ये चाहते हैं कि ये सारी, ये देखो सारी इनका सम यहाँ पे आ जाए नीचे, तो हम क्या करेंगे, फिर कीबोर्ड से एल्ट और इसके बाद इक्वल टू प्रेस करेंगे। तो एल्ट इक्वल टू प्रेस करने पे तो ये देखो ये यहाँ पे सम होके आ जाएगा। इसी तरह अगर हम यहाँ पे सम करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, ये सारी रेंज यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर हम कीबोर्ड से शॉर्टकट की यूज़ करेंगे एल्ट और इसके बाद इक्वल टू। ये एल्ट और इक्वल टू प्रेस करने पे ये देखो इन सभी का ये सम आ गया, इनका सम ये आ गया, तो सभी का सम यहाँ पे होके ये यहाँ पे आ गया और ये इनका सम यहाँ पे नीचे आ गया। इसके बाद यहाँ पे हम शीट नंबर वन ये क्लिक करेंगे। अगर हम इस सेल में करंट टाइम देखना चाहते हैं कि हमारे सिस्टम में क्या टाइम चला हुआ है, तो हम कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और उसके बाद कॉलन प्रेस करेंगे, यहाँ पे ये टाइम आ जाएगा। ये देखो सिस्टम में ये टाइम चला हुआ है तो यही टाइम यहाँ पे शो करेगा। तो इसी तरह अगर हम यहाँ पे करंट डेट ये देखना चाहते हैं तो हम कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके बाद सेमी कॉलन यूज़ करेंगे। ये देखो सेमी कॉलन यूज़ किया तो कंट्रोल सेमी कॉलन यूज़ करने पे यहाँ पे ये डेट लिखी हुई आ जाएगी। इसके बाद हम अगली शॉर्टकट की को करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे हम sheet one, sheet two, sheet three, sheet four, sheet five ये सभी आगे आगे करके इसको देखना चाहते हैं, तो इसको देखने के लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके बाद पेज डाउन यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो अगली शीट यहाँ पे आ गई। इसके बाद अगली शीट पे जाना चाहते हैं तो फिर यहाँ पे पेज डाउन यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो अगली शीट पे चले गए।
फिर अगली शीट यहाँ पे जाने जाते हैं तो पेज डाउन फिर क्लिक करेंगे, ये अगली शीट। फिर अगली शीट पे जाने जाते हैं तो कंट्रोल और उसके बाद पेज डाउन यहाँ पे क्लिक किया तो ये अगली शीट पे आ गए। फिर अगली शीट पे जाने जाते हैं कंट्रोल और उसके बाद पेज डाउन ये क्लिक किया, ये अगली शीट पे आ गए। तो इस तरह से हम अगली शीट में जाना जाते हैं तो हम कंट्रोल और उसके बाद पेज डाउन ये क्लिक करेंगे तो अगली शीट में चले जाएंगे। अगर पिछली शीट में आना है तो हम कंट्रोल और उसके बाद पेज अप ये क्लिक करेंगे, ये देखो पिछली शीट है, इससे पीछे आना है तो हम कंट्रोल और पेज अप ये क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर पीछे आना है, कंट्रोल और पेज अप ये क्लिक करेंगे। तो इस तरह से हम अगर पिछली शीट में आना चाहते हैं तो हम कंट्रोल की के साथ पेज अप की प्रेस करेंगे। इसके बाद हम अगली शॉर्टकट की को करेंगे। अगर हम ये चेक करना चाहते हैं कि ये जितना भी डेटा है यहाँ पे कहाँ कहाँ पे फार्मूले लगे हुए हैं इसको चेक करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब कहाँ कहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है ये हमें बता देगा। तो इसके लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके बाद टिल बटन प्रेस करेंगे। तो ये हमने प्रेस किया। प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये फार्मूले लगे हुए हैं। तो ये फार्मूला लगा हुआ है, ये देखो सम का फार्मूला लगा हुआ है। तो ये B two colon D two, तो ये देखो बी टू यहाँ से लेके यहाँ तक ये इसमें फार्मूला लगा हुआ है, यहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है, इसके बाद ये फार्मूला लगा हुआ है, इसके बाद ये फार्मूला। तो इस तरह से अगर हम कंट्रोल के साथ टिल बटन यूज़ करेंगे तो हमें ये जितने भी फार्मूले लगे हुए हैं यहाँ पे बता देगा। अगर यही फार्मूले हम यहाँ से हटाना चाहते हैं तो फिर से हम कंट्रोल और उसके बाद टिल बटन यूज़ करेंगे। ये देखो यूज़ किया तो ये फार्मूले यहाँ से हट जाएंगे। इसके बाद अगली शॉर्टकट की को करेंगे। तो इसको करने के लिए सपोज़ करो ये ऊपर वाली जो है, ये जैसे इंग्लिश है, मैथ है, साइंस है, टोटल है, इसको हमने बोल्ड में करना है। तो पहले क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद इसको अगर बोल्ड में करना चाहते हैं तो कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके बाद बी प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल और बी प्रेस करने पे ये सारा यहाँ पे बोल्ड हो जाएगा। अगर नीचे का ये भी बोल्ड करना है सारा, ये वैल्यू जितनी भी दी गई है तो कंट्रोल और बी प्रेस करेंगे, ये बोल्ड हो जाएगा। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जितना दिया गया ऊपर हेडिंग इसको इटैलिक में करना है तो हम इटैलिक में करने के लिए कंट्रोल और आई प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल आई प्रेस करने पे यहाँ पे ये इटैलिक में हो जाएगा। अगर ये चाहते हैं कि ये अंडरलाइन हो जाए, ये हेडिंग जो है अंडरलाइन हो जाए, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल के साथ you press करेंगे। ये देखो you press किया तो यहाँ पे ये सारी हेडिंग अंडरलाइन होगी। इसके बाद अगर हम इसको हटाना चाहते हैं कि ये अंडरलाइन लगी हुई है, इसको हटाना है, इसको सिलेक्ट करेंगे सेलेक्ट करने के बाद इसको हटाने के लिए कीबोर्ड से कंट्रोल जेड ये प्रेस करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये अंडू हो जाएगा। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जितना भी यहाँ पे शीट में डेटा है इसका प्रिंट हमने लेना है, प्रिंट लेने के लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके साथ पी प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल पी प्रेस किया, प्रेस करने पे यहाँ पे ये देखो प्रीव्यू शो कर रहा है। अगर प्रिंट चाहिए तो हम यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो इसका प्रिंट निकल के हमारे सामने आ जाएगा। इसके बाद इसको बैक करते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे अगली शॉर्टकट की को करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे ये फर्स्ट रो है, अगर हम इस शीट की लास्ट रो चेक करना चाहते हैं तो इसके लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ डाउन एरो की ये प्रेस करेंगे। तो कंट्रोल के साथ डाउन एरो की प्रेस करने पे हम यहाँ पे लास्ट रो में चले जाएंगे। ये देखो ये लास्ट रो है। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि फर्स्ट रो में हम चले जाएं तो इसके लिए कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ अप एरो की प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल के साथ अप एरो की प्रेस की तो हम ये फर्स्ट रो में चले जाएंगे। इसके बाद अगर हम ये चेक करना चाहते हैं कि लास्ट कॉलम कौन सा है तो हम कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ राइट एरो की प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल के साथ राइट एरो की प्रेस करने पे ये जो है एक्स एफ डी ये लास्ट कॉलम है। अगर हम फर्स्ट कॉलम में जाना चाहते हैं, ये लास्ट कॉलम है, फर्स्ट कॉलम में जाना है तो इसके लिए कंट्रोल के साथ लेफ्ट एरो की ये प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल के साथ लेफ्ट एरो की प्रेस करने पे हम फर्स्ट कॉलम में चले जाएंगे। तो ये excel की इम्पोर्टेंट शॉर्टकट की थी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।